Hello everyone, welcome back to the channel. आज का ये वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है और बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जैसे वे आईसो एकस का प्रोटीन कंटेंट किस तरह से कैल्कुलेट करते हैं एस पर लेबल क्लीन और इसको लैप रिपोड के आथ किस तरह से वेरिफाइ करेंगे वो हम लोग बात करेंगे. प्लस कूप के साइज के साथ प्रोटीन कंटेंट, काभवाइडेट, फैट और इसको किस तरह से वेरिफाइ करना है और लेबल रेटिंग किस तरह से करना है वो अम लोग बात करेंगे. साथ में टिपिकल अमीनो प्रोफाइल जो कमनी ना अल्रेडी वेबसाइट के ओपर और अम लोगे लेबल के ओपर भी पूराण डिस्प्ले करके रखा हुआ है उसको किस तरह से स्टडी करते है आज का बड़ी होगा आपको लास्तर देखना है हाँ तो स्टार्ट करते हैं अम लोग रेफरेंस के लिए वे आइसो एक्स प्रोड़क्स पो लेंगे और दुसर है यह अपना लेबल क्लेंग है लेबल क्लेंग में सबसे टॉप पे आपको दिख रहा होगा इसमें वन हीपिंग स्कूप 44 ग्राम का है वे आइसो एक्स का उसके अदर हम लोगों को टोटल फैट कितना है 1.2 ग्राम काबॉइड है 0.9 ग्राम और प्रोटीन कितना है 33 ग्रा अब इसके साथ सब अपना एक आजाता है और क्रियेटीं मोनाइड जो अब अल्री ग्राम का रहता है उसके हाफ है मतलब आप डेली वन टू स्कूप प्रोटीन ले सकते हैं तो क्रियेटीं 2.5 ग्राम है तो टोटल अपना वह जा रहे हैं यहां के हम लोग स्कूप साइज क बनता है 35 ग्राम का और अधर इंग्रियन जो बचता है कितना है 9 ग्राम का अपना अधर इंग्रियन्ट बचता है तो वो क्या है तो टोटल इंग्रीडेंट्स हम लोग देखेंगे अगर फाइनल टोटल करना है तो 35 प्लस 9 मतब 9 जो है वो दूसरे इंग्रीडेंट्स हो क्या है वो हम लोग देखते हैं अब मैं यह जो इमेज आप देख रहे हैं यह इमेज अल्रेडी और लेवल क्लेम के उपर ही प्रेज सबस्टंस इस स्टेविलाइजर लेसितिन शुक्रालोज एसल्फिम एंजाइन ब्लेंड अब जैसे नेच्रल आटिफिशल फ्लेवरीं है तो कोको अभी चौकलेट है तो कोको अभी नेच्रल फ्लेवरिंग सबस्टंस के अंदर कैल्क्लेट होता है तो यहां पर देखेंग मिल जाएगा तो जाएगा अब अब अप बोलेंगे कि यह तो ओहर का ब्रख दर स्कूपव प्लस नाई अधर इंडर इंडर है जब देख इस वाइन के निया यह सिर्ट एंदर है तो हम भूग इसके रफरेंस सब एक इंटरनेशल द लेंड लखेंगे नाय्डो टैक का मसूल टैक का प्रोड़क्त रखेंगे अब ओर इसका लेबल क्रेंगे तो इसके लेबल क्लेम में हम लोग देख पा रहे है ठीक के आपको दिख रहा होगा स्कुक साइज है 46 ग्राम का उसके अंदर हम लोग का टोटल काभवाइड आ रहा है 4 ग्राम प्रोटीन है 30 ग्राम और फैट्स है 2.5 ग्राम और इसके साथ साथ इसमें भी रप्रोटीन है 30 ग्राम जाता है क वह सब को Hmm ग्रिमिलावीं में प्लस कई तहो किता हो जाते हैं 30 फाइंग 1 और अध्र इंग्रिइंट जो इसके बाकी के वो इतना है 7 ग्राम है इसमें भी क्या के लिखा हुआ है कोकॉआ प्रूसेस्ट विद आलकली नेशरल आटिफिशल फ्लिवरीं लेसितिन गम ब्लैंड एंजाइम ब्लैंड शुकरलोस असलपन तो यह इंग्रिडेंट्स उसमें प्रेजन तो इससे आपको एक चीज़ क्लेडे हो जाएगा कि जिस तरह से स्कूप का मैजरिंग होगा एक्जेटल आपको 100% जो अपर टोट तो इसके अंदर जो मैं आपको बताना चाहता हूं काफी लोगों के क्वेस्टन रहते हैं कि जैसे अगर अपने प्लस करें स्कूप साइज को तो स्कूप साइस के अंदर अम लोग यहां पे जैसे अम लोग ने प्लस किया था यहां का अब देखेंगे काभवाइड रोटी छो स्कूंद राकितना होता है 30 आप फिर्टी फॉर थर्टी फाइल थेवान पंदू अपना हो रहा था प्लस लोग क्या करते हैं इसको 20 डगल मैंट्रिक्स है उसको भी वहां पर प्लस कर देते एक्चली तो ईससा नहीं होता है 200 अपना पनता है अमीनिवे से और जो दबल प्रोटीन के अंदर अब यहीं पर देखते हैं अगर आप लेबल के यहां पर है अगर लेबल के अगर कोई भी प्रैंट के अंदर बीसी डवल देखते लिए तो अलग से अदेट नहीं होता है जो भी उसके अंदर प्रोटीन है उसका एक्षी बना इन ही अप्रोफाल से है तो वही अमीन असेट्स आपको यहां पर री प्रेसेंटेशन के फॉर्म में बताया होते हैं ठीक है ओके तो लास्ली जो हम लोग ने अभी हम लोग ने डिसकॉस किया आपके बीसी डवल मैंटिक्स को प्लस कर दोते हैं अब जैसे मैं बताया कि प्रोटीन जो बना हुआ मैं आपके älताया में मेंटर करेंगे आपको जब आपको यहतार streaming के प्लस करेंगे आपको तक कि अगी एंट शापर विजह गालने कि अग्या प्रोटीन यहां से मिलेगा मतला आपका जो प्रोटीन कंटेंट जो लेबल पर दिख रहा है उसके अंदर जो अम्यून अंदर एसे प्रेजेंट है और जो आप इसका टोटल करेंगे आपको यह पूरा एस पर लेबल क्लिए 33 ग्रोटीन मिल जाए रहा है कि इसमें क्रियाटी प्रोटीन उसके अंदर इंक्लूडेट है यह पर प्रोटीन अलग से और साथ में क्रेटीन है तो हम लोग में यहां पर क्लियर लेबल पर ही बताय हुआ है कि लेबल पर प्रोटीन पूरा कंप्लीट है उसके उपर एडिशन पर 2.5 ग्राम क्रियाटीन एड़ेट है ठीक है प्रोटीन प्रोटीन निल रहा है और उसका हम लोग में यह क्वेशन का भी आंसर दिया कि 33 ग्राम का प्रोटीन है 44 ग्राम के स्कूप में from 33 ग्राम कैर्टीन है है और मैंग लीटिन के प्रोटीन है। ग्राम के साइट विर्ण टोट rę उसका में फ्लेा करें टोटल कर रहे हैं। इसका म्लोग इस थर्टीन किया है उसको में सशीरा इन फ़िर कोटोटीन निल रहा है उसको किस तरह से 20 अलीश के अले तो प्रोटीन वह मैंने प्रोटीन को एते हैं वुट एक थम लोग आसे बाधें इस जो इसन जरी प्रोटीन हम अब डूप के अंदर तो उसके लिए वहर एक रियाटिन भी क्या है एक अम्या एसी डिये अपकर प्रोटाइशिये अब इसके बढ़ाइब एक अमीनी अवीन अ तो इसलिए हमेशा थोड़ा 2-5% का वेरेशन अपने लैब रिपोर्ट के अदर उसमें दिखेगा अब पहले तो एस पर लेवल क्लेंग जो हमने लेवल क्लेंग किया है उसके तर कितना प्रोटीन पसंटेज केल्कुलेट हो रहा है वो हम लोग चेक करते है यहां के आपको क् सोड़्ाव तो हमेशा इस प्रोटीन पितना है यह क्लिए उसके प्रोटीन इस में लिए फुर्टी ग्र, इस फोडेटी ग्राव के ने, तो हमेशा हुआ इस प्रोटीन पीता है थनदी थीशर अग्रोंतर यखेए वाल रिपिलेट तो क्रॉस मंटिप्लाइ करेंगे लिए किया करेंगे हैं, चीकर, टीकर का स्कूप गूप निजीक निए खुराइड सेज़न का अचरस और मिथरीं दीगना पूहां फैयं कि आपस अuk Здupra 182 सभुषिक स्युजद पर वे सौर को जाम अचेए विघू और 30 इया को ऑग मेंख ब्रच्टम प्रच्छिक लेड इन उन प्रच्छ आदर इन थी सब्सक्राइब और स्टैंडर्ट लिमिर्ट हमेशा जब प्रोटीन कंडेंट का लिमिट रहता है जब प्रोटीन टेस्स वह बुस भी वह जो सकता है और वह आ कि अधिक सब्सक्रीन नहीं कर तो इसने शलिए प्रोटीन पास हो रहा है तो एस पर रेंज क्या है 95 तो 105 का रेंज रहता है और अबसेशन बसेशन मधब एक्च्छ रिजट क्या रहा है एक्च्छ रिजट आया है 102.52 यह एक्च्छ रिजट मधब कितना पसेंट प्रोटीन हो गया 76.89 मतब ऑल्मूस 77 प्रोटीन इसके अंदर एस पर रिपोट कितना रहा है रिपोट के इसाब सर्थोट 77 परसेंटेज ग्राम स्कूप साइज के अधर अपना आता है तो पॉइंट फाइफ ग्राम अब क्रियेटिन जो है वह कौन से फॉर्म में है क्रियेटिन के नहीं होगा तो प्लस उसके साथ अटेज किया है वाटर मोलॉक्य उसके दाब अटेज़ है तो वहाँ पर क्या होगा एक्षोल जैसे 2.5 है तो नाइट्रोजन वैलिए उसकी कुरी 100% नहीं होगी क्यों नहीं होगी उसकी 100% उसकी नाइट्रोजन वैलिए फिरसे में क्लेर कर दता हूं जिसे क्रेटिं मोनो हैड्रेटिंग एक वाटर मोलॉक्य उसके दाब अटेज़ है तो इसके लिए उसकी नाइट्रोजन वैलिए नहीं आएगी तो कितनी आ सकती है इसकी ऑल्मस्ट स्कृप्टी से लेके 75 परसंट के आसपस होगी तो हम लोग से 2.5 ग्राम है तो अपने एस्टिमेट इतना दो ले सकते के 1.25 से लेके 1.5 के आसपस इसकी नाइट्रोजन वैल्यू मिले की रिपोर्ट के अंदर अब अपने चेक करते हैं अगर हम लोग का स्कूप साइज जो था जिसके अंदर हम लोग 33 ग्राम प्रो इतना परेंगे प्लस अल्मोस 1.25 करें 34 चलिए 34.5 मेक्सिम लेके चलते हैं तो 34.5 प्रीस आप सम्रों कैल्क्पिलेट करते हैं ठीक है 44 ग्राम का स्कूप है 100 ओके 34.5 इंटू 100 त्यों आप स्कूप अल्मोस 78.4 यह इस पर लेवल क्लेम आ रहा है जो उन्लों का विद्ग्रेटीम होता है वो और यहां पर हम लोगा रिपोर्ट के अंदर इतना आ रहा है 77 बतलब 1% का विरिएशन है वो टेस्टिंग अनर भी विरिएशन हो सकता है और जिसे प्रोटीन ह है तो प्रोटीन के अंदर भी हर बार जो लग क्या बल सकते हैं कभी-कभी और जादा भी आसकते है इसके तरह कभी 1% 2% का विरिएशन हमेशा कोई भी लैग रिपोर्ट के अंदर आपको देखने को मिलेगा कोई भी ब्रेंट के अदर तो यह वीडियो का और इसके अंदर म अधियर करते हैं और साथ में जो लैब रिपोर्ट है लैब रिपोर्ट को किस तरह से कंपार करते हैं लेबल रेट के साथ तो अगर कुछ और डॉट्स रहेते तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आपके मेंशन कर सकते हैं थैंक्यू वेरी मच्छ